Hello and welcome to SPM IAS Academy. Today we are going to analyze the important news articles of 15th July 2023. Please note Satyajit sir is out of station, तो उनके बिहाफ पर मैं मृदुल मिश्रा आज का न्यूज़पेपर एनालिसिस आपके सामने प्रेजेंट कर रहा हूं। आपको पता ही होगा कि इस न्यूज़पेपर एनालिसिस का पीडीएफ वर्जन आप डाउनलोड कर सकते हैं by going to the comment section और वहां पर आपको इसकी लिंक मिल जाएगी। ये सारे टॉपिक्स आज के न्यूज़पेपर एनालिसिस में हम लोग देखने वाले हैं और सबसे पहला टॉपिक है urban floods which is related to climate change also. जैसा कि आपको पता है कि दिल्ली में इस टाइम पर फ्लड आ रखी है और यमुना का जो लेवल है वो बढ़ा हुआ है। ये आर्टिकल उसी से ही रिलेटेड है। सबसे पहले हम लोग देख लेते हैं कि दिल्ली फ्लड से पहले हाल फिलहाल के कुछ सालों में ये जो Urban Floods हो रही है, सिटी एरिया में जो फ्लड्स हो रही है, ये क्या, कैसे ये इंक्रीज हो रहा है और इसके क्या नंबर्स हैं। देखिए, पिछले कुछ सालों में देखा जा रहा है कि हमारी जो सिटीज़ है हमारे देश की, उनमें फ्लड्स के इंस्टेंसेस बढ़ रहे हैं। चेन्नई में 2015 में फ्लड आई, मुंबई में 17 में, देन हैदराबाद, बैंगलोर, दिल्ली और इस साल सिलचर में भी फ्लड आई थी। यहाँ पर इस डेटा को भी हम देख रहे हैं कि 2000, सिंस ईयर 2000 किस तरीके से हमारे जो अर्बन एरियाज हैं उनमें फ्लड्स के इंस्टेंसेस बढ़ते जा रहे हैं। और हमारे लिए बहुत कॉमन है मीडिया में ऐसी फोटोज़ को देखना जिसमें हम ऑब्जर्व करते हैं कि बड़े-बड़े अर्बन एरियाज, बड़े-बड़े ब्रिजेस, फ्लाईओवर्स, ये सब सबमर्ज हो रहे हैं। ये हम सीन देखना बहुत ही कॉमन होता जा रहा है। अब ज़रा समझ लेते हैं कि ये अर्बन फ्लड क्या होती है और किस तरीके से वो एक रेगुलर फ्लड से थोड़ी अलग होती है। देखिए, किसी रेगुलर फ्लड की बात करते हैं तो वो हमारी जनरल अंडरस्टैंडिंग है कि एक बड़े एरिया का पानी के नीचे डूब जाना, इनंडेशन हो जाना, वो फ्लड है। ऐसा इनंडेशन होना या डूबना जनरली नेचुरल रीजंस की वजह से ही होता है। फॉर एग्जाम्पल, अगर किसी जगह पर बहुत ज़्यादा रेनफॉल हो जाती है तो वहाँ पर जो फ्लड आती है उसको फ्लैश फ्लड्स बोला जाता है। कम समय में बहुत ज़्यादा रेनफॉल का हो जाना, ऐसी फ्लड्स अक्सर हम अपने आसाम में देखते रहते हैं। कई बार रिवर्स में डिफरेंट रीजंस की वजह से भी फ्लड आ सकती है। फॉर एग्जाम्पल, हमारी आसाम की जो रिवर्स होती हैं उनमें सेडिमेंट इतना ज़्यादा होता है कि ये रिवर्स अपने ही रास्ते में सेडिमेंट को डिपॉजिट कर देती हैं। ऐसे में मानसून का सीज़न होते ही थोड़ा सा भी पानी ज़्यादा होता है, ज़्यादा रेनफॉल होती है, तो रिवर्स का जो वाटर होता है वो इनकी चैनल के बाहर चला जाता है। As seen in this diagram, Brahmaputra में पानी बढ़ा और बिकॉज उसने अब सेडिमेंट से अपने ही रास्ते को ब्लॉक कर दिया था तो पानी चैनल के बाहर चला जाता है। एज अ रिजल्ट आसपास के एरिया में फ्लड्स आ जाती है। ऐसी फ्लड्स को रिवर या फ्लूवियल फ्लडिंग बोला जाता है, जिसमें रिवर अपना, अपने ही रास्ते में इतनी सेडिमेंट डिपॉजिट कर देती है कि पानी ज़्यादा होने पर पानी बाहर चला जाता है और फ्लड्स कराता है।
अर्बन एरिया की फ्लड्स इनसे थोड़ी सी अलग होती हैं, वो भी नेचुरल रीजंस की वजह से होती हैं, लेकिन उनका जो मेन रीजन है वो एक्चुअली एंथ्रोपोजेनिक है, मैन मेड रीजंस है। और उसमें से जो सबसे कॉमन रीजंस होते हैं वो होते हैं अर्बन एरिया की पुअर प्लानिंग होना, जिसमें अक्सर देखा जाता है कि जो उनके ड्रेनेज होते हैं, जो नाले के पाइप होते हैं, उनकी पानी ज़्यादा होने पर चोकिंग हो जाती है, या फिर पॉल्यूशन की वजह से जो वेस्ट है वो इतना ज़्यादा हो जाता है कि उसकी वजह से चोक हो जाते हैं। As a result urban area से ज़्यादा पानी बाहर निकल ही नहीं पाता, वो पानी वहीं का वहीं डिपॉजिट हो जाता है। कुछ और रीजंस भी हैं, फ्लड प्लेन्स में कंस्ट्रक्शन हो जाना, वहां पर कुछ कंस्ट्रक्शन हो गया जिसकी वजह से पानी नहीं बह पाया। नेक्स्ट, एनक्रोचमेंट हो जाना, जो नेचुरल वाटर बॉडीज हैं जैसे कि बील हैं या पोखरी हैं, उनमें अक्सर कंस्ट्रक्शन हो जाता है। एनक्रोचमेंट होने की वजह से वहां पर Urban Floods आती है। इस पूरे आर्टिकल में हम लोग यही देखेंगे कि Urban Floods किन रीजंस की वजह से ज़्यादा हो रही हैं, कैसे Climate change की वजह का उस, कैसे उसमें Climate change का रोल है और क्या मेजर्स लिए जाने चाहिए हमें इन Urban Floods को रोकने के लिए। तो यहाँ पर बात करते हैं reasons for the urban flooding की। जैसा कि मैंने बोला, कुछ नेचुरल रीजंस भी हो सकते हैं Urban Floods के लिए। एक बार इसको एक्सप्लेन करने के लिए इस डायग्राम को मैं आपके सामने प्रेजेंट करूंगा। ऑब्जर्व करिए, किसी भी एरिया में जब रेनफॉल होती है तो इस रेन वाटर के दो आउटकम्स हो सकते हैं। पहला आउटकम, ये रेन वाटर ग्राउंड के नीचे चला जाता है और इस प्रोसेस को इनफिल्ट्रेशन बोलते हैं। दूसरा आउटकम, ये रेन वाटर बह जाता है सरफेस से और इसको रन ऑफ बोलते हैं। अब देखिएगा किस तरीके से ये दोनों प्रोसेस, इनफिल्ट्रेशन दैट मींस पानी का, रेन वाटर का नीचे चले जाना, अंडरग्राउंड वाटर में, अंडरग्राउंड रॉक्स में जाना, और run off that means excess rain water का, ज्यादा पानी का सरफेस पर बह जाना, वो किस तरीके से अर्बन एरिया में फ्लड्स कर सकते हैं। देखिए, किसी जगह पर अगर बहुत ज़्यादा रेनफॉल हो जाती है और वहां पर पहले से ही ग्राउंड वाटर ज़्यादा हो, तो ऐसे में जब रेन वाटर ग्राउंड में और जाता है तो बिल्डिंग्स के बेसमेंट में वो जा सकता है, जैसा कि चेन्नई में अक्सर होता है। इतना ज़्यादा ग्राउंड वाटर है कि अगर रेनफॉल ज़्यादा हुई तो बहुत सारी बिल्डिंग्स के बेसमेंट में पानी घुस जाता है, नीचे से ही पानी सीप कर जाता है बेसमेंट में। दूसरे, दूसरा रीज़न हो सकता है कि किसी भी जगह पर जब हैवी रेनफॉल हुई ड्यू टू थंडर स्टॉर्म, जैसे कि बोरदोईसिला, या फिर ज़्यादा रेनफॉल होना या साइक्लोन आ जाना, तो अक्सर देखा जाता है कि पानी जो होता है वो रन ऑफ कर जाता है, बह जाता है सरफेस में, और बहने की वजह से वहां पर अक्सर फ्लड्स आ जाती है अर्बन एरिया में।
अब देखिएगा, हम लोग यहाँ पर ये भी देखेंगे कि ये रन ऑफ आजकल ह्यूमन रीजंस की वजह से बढ़ रहा है, यही अभी हम आगे की स्लाइड्स में देखने वाले हैं। बट बिफोर दैट एक बार जरा Climate change के बारे में भी आपको बता देता हूँ। आईएमडी ने प्रिडिक्ट करा है कि मानसून्स धीरे-धीरे अनप्रिडिक्टेबल होते जा रहे हैं। एज अ रिजल्ट मानसून्स की इंटेंसिटी बढ़ती जा रही है और उनसे होने वाली रेनफॉल के बारे में सर्टेनिटी से कुछ नहीं बोला जा रहा, बोला जा सकता है। रेनफॉल भी अनटाइमली होने लग गई है, साइक्लोनिक स्टॉर्म्स भी अनटाइमली होने लग गए एंड थंडर स्टॉर्म्स भी हो रहे हैं ज़्यादा। As a result urban flooding के जो इंस्टेंसेज हैं ह्यूमन रीजंस की वजह से वो बढ़ ही रहे हैं। चलिए कुछ और भी कारण देखते हैं कि अर्बन एरिया में कैसे फ्लडिंग हो रही होती है। सबसे पहला इसमें यहाँ पर रीजन लिखा है अनप्लान्ड अर्बनाइजेशन होना। इसमें आपको रिवर्स के थ्रू एग्जांपल देके दिखाऊंगा। ये देखिए, जनरली कोई रिवर अगर फ्लो करती है तो वो कुछ इस तरह से वेवी पाथ लेते हुए जा रही होती है। जब मानसून का टाइम होता है, उसमें वाटर ज़्यादा होता है तो रिवर की वॉल्यूम बढ़ जाती है, लेकिन उसका वेवी पाथ वैसे का वैसे ही बना रहता है। और जब उसमें पानी कम होता है तो रिवर की स्ट्रीम पतली हो जाती है और उसका पाथ वैसा ही वेवी रहता है। अब देखिए, जैसे जैसे हम लोग अनप्लान्ड अर्बनाइजेशन कर रहे हैं, जरूरत से ज़्यादा अर्बनाइजेशन कर रहे हैं, हम लोग इस टाइप की जो वेवी रिवर्स होती हैं जिनको मियांडरिंग बोला जाता है, उस मियांडरिंग के पाथ को हम लोग डेलिबरेटली कंस्ट्रक्शन करके या वॉल्स क्रिएट कर करके सीधा करने की कोशिश करते हैं और रिवर के किनारे अपने अपने घर बनाए ले रहे हैं। लेकिन जब पानी बढ़ता है तो रिवर इस सीधे पाथ को फॉलो नहीं करती है, रिवर अपने ओरिजिनल पाथ पर वापस आ जाती है और जिसकी वजह से फ्लड्स आ जाती है। और यही बात बोली जा रही है कि जो रिवर का नेचुरल ड्रेनेज है, जो उसका नेचुरल रास्ता है, उस रास्ते को नहीं रोका जाना चाहिए, अनप्लान्ड अर्बनाइजेशन नहीं होना चाहिए, जो नॉर्मल तरीका है वैसा ही होना चाहिए। नेचर अपना नेचर को ऑब्स्ट्रक्ट नहीं करना चाहिए, नेचर के अलोंग चलना चाहिए। तो ये पहला रीजन। दूसरी बात बोली जा रही है एनक्रोचमेंट एंड पॉपुलेशन डेंसिटीज। देखिए, हमारे सिटीज में बहुत सारी नेचुरल वाटर बॉडीज होती हैं, नेचुरल हमारे पास में बील होते हैं, और ये जो वाटर बॉडीज होती हैं, ये जो एरियाज होते हैं, ये सब एरियाज एक्सेस वाटर को अब्जॉर्ब कर सकते हैं। लेकिन हम लोग धीरे-धीरे इन सब वाटर बॉडीज का इंक्रोचमेंट करते जा रहे हैं और धीरे-धीरे ये हमारी वाटर बॉडीज जब खत्म हो रही हैं तो रिवर्स ज़्यादा फ्लड्स कर रहे हैं। सिमिलरली जो रिवर के किनारे का फ्लड प्लेन होता है, जैसे कि आप ऑब्जर्व करिए, अगर ये रिवर फ्लड होने पर इस वाले एरिया पर आई है, अपने किनारे वाले एरिया पर, ये रिवर का फ्लड प्लेन होता है। बहुत जगह पर इन फ्लड प्लेन्स का भी एनक्रोचमेंट हो गया है, एज अ रिजल्ट वहां पर भी फ्लड्स ऑब्जर्व ज़्यादा हो रही है।
नेक्स्ट हम लोग बात करते हैं poor solid waste management systems की। देखिए, अगर किसी सिटी में हम लोग जो वेस्ट होता है उसको प्रॉपरली नहीं मैनेज करते हैं तो ये वेस्ट नालों में चला जाता है और जब एक बार नाले में जाता है तो ये जाकर के नाले को क्लॉग कर देता है, जाम कर देता है। ऐसे में जब थोड़ी सी भी ज़्यादा रेनफॉल होती है तो नाले एक्सेस वाटर को, पानी को अपने अंदर से नहीं पास होने देते हैं। एज अ रिजल्ट ये नाले जो होते हैं, पास पानी जब पास नहीं होता है तो वहाँ पर अर्बन फ्लडिंग हो जाती है। एक और पॉइंट बोला जा रहा है concretisation and that is reducing the infiltration. इस पॉइंट के लिए एक बार वापस हमें इस स्लाइड पर फिर से देखना होगा। देखिए, किसी जगह पर अगर रेनफॉल होती है और पानी अगर इन्फिल्ट्रेशन नहीं कर पाएगा, क्योंकि सरफेस पर ज़रूरत से ज़्यादा बिल्डिंग्स बना दी जाएंगी, ज़रूरत से ज़्यादा कंस्ट्रक्शन हो जाएगा, तो ऑब्वियस सी बात है ये रन ऑफ ही इंक्रीज होगा, ये पानी जो बह रहा है सरफेस से यही ज़्यादा होएगा। जैसा कि इस डायग्राम में भी देख सकते हैं, अगर किसी जगह पर कम कंस्ट्रक्शन है तो ज़्यादा इन्फिल्ट्रेशन होता है, पानी ज़्यादा नीचे जाता है। लेकिन अगर किसी जगह पर बहुत बिल्डिंग्स बना दी गई, बहुत ज़्यादा कंस्ट्रक्शन हो जाता है, तो पानी नीचे नहीं जा पाता है, पानी ज़्यादा से ज़्यादा सरफेस पर ही बहता है। तो बोला जा रहा है कि जैसे जैसे अर्बन एरिया में हम लोग कंक्रीट के जंगल्स बना रहे हैं, कंक्रीटाइजेशन कर रहे हैं, कंक्रीट जंगल्स का मतलब ज़्यादा बिल्डिंग्स बनाना, वैसे वैसे हम लोग ऑब्जर्व कर रहे हैं कि अर्बन एरिया में फ्लड्स के इंस्टेंसेस ज़्यादा हो रहे हैं। अब एक बार बात कर लेते हैं क्या इम्पैक्ट होता है इन Urban Floods का, एक बार इसके बारे में भी बात कर लेते हैं। देखिए, इंफ्रास्ट्रक्चर डैमेज तो होता ही है। लास्ट ईयर हमने देखा था दीमा हसाओ में रेलवे लाइन डिसमेंटल हो गई थी, सिलचर फ्लड के टाइम पर 11 दिन तक सिलचर सिटी फ्लड्स में रही थी। तो ये सब तो कॉमन रीज़न होते ही हैं। कुछ और भी रीज़न है, लाइफ एंड प्रॉपर्टी का डैमेज हो जाना, ये एक रीज़न है। आप फ्लड्स के टाइम ये नॉर्मली होता है, लाइफ एंड प्रॉपर्टी का डैमेज हो जाना, हेल्थ हजार्ड्स का हो जाना, फ्लड का पानी जब जिस जगह डिपॉजिट हो जाता है वहाँ पर तरह तरह की बीमारियाँ फैलती हैं, डायरिया, कॉलेरा, इस टाइप की जो डिजीजेज हैं ये वहाँ पर स्प्रेड होते हैं, इन्फेक्शन बढ़ता है, तो ये सब तो इम्पैक्ट है ही है। और जैसा कि मैंने आपको बोला कि Climate change जैसे जैसे इंक्रीज करने वाला है Urban Floods की फ्रीक्वेंसी को, तो बहुत ज़रूरी हो गया है कि अब हम एडेप्टेशन करें अपनी सिटीज़ का इन Climate change, इन Climate change की वजह से होने वाली Urban Floods के लिए। हमें ज़्यादा से ज़्यादा मेजर्स लेने चाहिए कि हम अडेप्ट कर पाएँ अपने को इस टाइप के जो Urban Floods हैं उनके लिए। और उसके लिए यहाँ पर कुछ सजेशन दिए गए हैं कि क्या मेजर्स लेने चाहिए जिससे हम लोग अपनी सिटीज़ को इन फ्लड्स के जो फ्लड्स बढ़ने वाली हैं Climate change की वजह से, उनसे हम उनको बचा पाए। पहला तो बोला जा रहा है सिंपल कि हमें अपने ड्रेन्स की टाइमली क्लीनिंग करनी चाहिए। देखिए, ज़्यादातर अर्बन एरियाज़ की जो म्यूनिसिपल कॉरपोरेशंस होती हैं या लोकल बॉडीज़ जो होती हैं, वो आजकल के टाइम पर मानसून से पहले अर्बन जो ड्रेन्स होते हैं उनकी चेकिंग और उनकी क्लीनिंग करने लगी गई है।
कई बार कुछ एरियाज में नहीं होती है, लेकिन ज़्यादातर एरियाज में ये होने लग गया है और इसी वजह से Urban Floods जो है थोड़ी सी कम भी हुई है, जितनी होनी चाहिए उतनी नहीं है। लेकिन साथ में अब एक और सजेशन दिया जा रहा है कि बहुत ज़रूरी है कि हम लोग अपने जो नाले होते हैं, जो ड्रेनेज सिस्टम्स हैं, जो वाटर सप्लाई सिस्टम है, जो वेस्ट वाटर सिस्टम है, उनको इंटीग्रेट करें। देखिए समझिएगा, पानी सिर्फ एक तरीके से आता और जाता नहीं है। पानी, जो पानी होता है वो मल्टीपल सोर्सेज से आता है और मल्टीपल सोर्सेज से जाता है। जैसा कि मैंने बोला, ग्राउंड वाटर के थ्रू भी पानी जा रहा है, सरफेस के थ्रू भी जा रहा है। देन जो हमारे स्टॉर्म वाटर होते हैं, storm water drain, storm water का मतलब है बारिश के टाइम पर जो एक्सेस वाटर जा रहा होता है, स्टॉर्म वाटर। ये सारा वाटर एक दूसरे से लिंक किया जा सकता है अगर हम लोग प्रॉपरली प्लान करें। आज के टाइम पर हमारी प्रॉपर प्लानिंग नहीं होती है, इसीलिए कभी एक, कभी हमारे पास में पानी एक्सेस हो जाता है बार जो हमारा रेनफॉल का सीज़न होता है, और कभी हमारे पास समर्स के टाइम पर पानी की कमी बनी रहती है। तो बोला जा रहा है कि Climate change से अगर हमें डील करना है, अगर हमें अपनी सिटीज़ को अडेप्ट करवाना है, तो ज़रूरी है कि हम इंटीग्रेशन करें अपने इन वाटर के सिस्टम्स का। ये इंटीग्रेशन की जो थीम है ये मल्टीपल टाइम्स रिपीट हुई है और यूनाइटेड नेशन ने वर्ल्ड वन वाटर अप्रोच के बारे में भी बात करी है, जिसमें भी यही बोला जाता है कि हम लोग अपने वाटर के जो रिसोर्सेज होते हैं उनका इंटीग्रेशन करें, जिससे कि हमारे पास में जब पानी ज़्यादा हो तो फ्लड ना हो और जब पानी कम हो तो ड्राउट नहीं हो। इसके बारे में सजेशंस दिए गए हैं। देखिए, इस आर्टिकल में जो मैंने आपके सामने प्रेजेंट करा है, इस आर्टिकल में एग्जैक्टली क्या करना है ये तो डिटेल्स नहीं थी, लेकिन जो आइडियाज़ हैं वो ऐसे हैं कि जिनको आप अपने मेंस के आंसर में मेंशन कर सकते हो। तो मैंने भी आपके सामने उसी आइडियाज़ को प्रेजेंट किया है। आगे अगर गवर्नमेंट के किसी रिपोर्ट में इसके बारे में ज़्यादा डिटेल आएगी कि कैसे इंटीग्रेट करना है और क्या मेजर्स लिए जाने हैं, तो न्यूज़पेपर एनालिसिस में इस बारे में भी बात होगी। अभी के लिए तो ये सजेशंस मेंस में लिखा जा सकता है कि that we must think of integration of our drainage system, water supply system and waste water system in order to recycle the excess water that we can write, we can recycle the excess water which we have. Next adaptation बोली जा रही है कि हमारे जो रोड्स होते हैं और ऐसे सरफेस होते हैं जिनके थ्रू पानी नहीं पास कर सकता है, उनको ऐसा नहीं बनाना चाहिए जिससे फ्लड्स बढ़ जाए। देखिए, अक्सर ये हम लोगों ने सिचुएशन देखी है कि जो हमारे फ्लाईओवर्स होते हैं, ओवर ब्रिजेस होते हैं, इनमें इतना ज़्यादा पानी होता है, इतना ज़्यादा पानी इनके ऊपर से नीचे आता है कि जो नीचे की रोड्स होती हैं या तो वो फ्लडेड हो जाती हैं, या रोड के किनारे के जो फुटपाथ होते हैं या रोड के किनारे की जो स्ट्रीट्स होती हैं वो फ्लडेड हो जाती हैं।
तो बोला जा रहा है कि हमें अपनी रोड्स और ऐसे सरफेसेस का कंस्ट्रक्शन प्रॉपरली करना चाहिए जिससे कि आसपास के एरिया में फ्लडिंग कम हो। और अगेन यहाँ पर एक और मेथड बोला गया है कि हमें ग्रीन ग्रे इंफ्रास्ट्रक्चर का ध्यान रखते हुए फ्लड्स को मैनेज करना चाहिए। अब देखिए ये ग्रीन ग्रे इंफ्रास्ट्रक्चर क्या होता है। ग्रे इंफ्रास्ट्रक्चर उस टाइप के कंस्ट्रक्शंस को बोला जाता है जिसके थ्रू हम लोग कन्वेंशनली वाटर को मैनेज करते थे किसी भी सिटी में। फॉर एग्जाम्पल जो नाले का पानी होता है, जो नाले होते हैं वो ग्रे इंफ्रास्ट्रक्चर में आते हैं। कन्वेंशनल अप्रोचेस जिनमें हम लोग बोलते थे कि एक्सेस वाटर या तो नाले के थ्रू बह जाएगा या कई बार जो पिट्स हम लोग बना देते हैं जहां पर अंडरग्राउंड वाटर स्टोरेज कर देते हैं, एक्सेस वाटर आया तो हमने कोई कंस्ट्रक्शन कर दिया, वो सब ग्रे इंफ्रास्ट्रक्चर में आता है। सिंपल भाषा में बोलूं तो वो सारी चीजें जिसके थ्रू हम लोग एक्सेस वाटर को मैनेज करते हैं by constructing something that is a grey infrastructure. लेकिन मॉडर्न अप्रोच बोली जा रही है कि सिर्फ ये ग्रे इंफ्रास्ट्रक्चर इनफ नहीं है, हमें ग्रीन इंफ्रास्ट्रक्चर के बारे में भी सोचना पड़ेगा। ग्रे ग्रीन इंफ्रास्ट्रक्चर का मतलब है हमें अपने अर्बन एरियाज में, सिटीज में ज़्यादा से ज़्यादा खुले एरियाज बनाने चाहिए, वेटलैंड्स बनाने चाहिए, पार्क्स, फॉरेस्ट्स बनाने चाहिए, नेचुरल एरियाज बनाने चाहिए जहां पर एक्सेस वाटर नेचुरली ही अब्जॉर्ब हो जाए। ये आइडिया वर्ल्ड बैंक ने भी बोला हुआ है। उन्होंने बोला है कि ट्रेडिशनल ग्रे इंफ्रास्ट्रक्चर अलोन जो होता है वो आज के टाइम पर हमारी सिटीज को नहीं बचा सकता है फ्लड से। इसीलिए ज़रूरी है कि नेचुरल सिस्टम्स हम लोग बनाएं, खुले फॉरेस्ट बनाएं, वेटलैंड्स बनाएं और पुखरी, बील ये सब बनाएं, पार्क्स बनाएं जिनमें एक्सेस वाटर अब्जॉर्ब हो जाएगा। सिमिलरली एक और आइडिया है स्पॉन्ज सिटीज का। ये आइडिया भी ग्रीन ग्रे ग्रीन इंफ्रास्ट्रक्चर से सिमिलर आइडिया है और इसमें वो भी बोला जाता है कि स्पॉन्ज सिटीज वैसे अर्बन एरियाज होते हैं जिनमें बहुत सारे ट्रीज, लेक्स, पार्क्स ये सब होते हैं जिनके थ्रू जो एक्सेस वाटर होगा वो ग्राउंड के नीचे चला जाता है। जैसा आप इस डायग्राम में देख रहे होंगे कि यहाँ पर जो खुला एरिया होता है, ग्रीन एरिया होता है, वो एक्सेस वाटर को अंडरग्राउंड में ऐड कर देगा। As a result run off कम होएगा और ग्राउंड वाटर इनफिल्ट्रेशन बढ़ेगी। हमारी आसाम गवर्नमेंट ने भी इस बारे में डिसीजन लिया है। स्पॉन्ज सिटीज आइडिया जो कि चाइना का आइडिया है, चाइना का आइडिया है, उससे इंस्पायर होके बोला है कि Guwahati, डिब्रूगढ़, नागांव, सिलचर को भी स्पॉन्ज सिटीज के जैसे डेवलप करा जाएगा और इसमें भी ज़्यादा से ज़्यादा ओपन एरियाज रखे जाएंगे। और लास्ट मेजर बोला जा रहा है वल्नरेबिलिटी एनालिसिस।
देखिए, अर्बन एरिया के किसी भी पार्ट को डेवलप करने के लिए, सिटी के किसी भी पार्ट को, नए पार्ट को या पुराने को डेवलप करते टाइम पर उसकी क्या वल्नरेबिलिटी है फ्लड्स के लिए, ये ज़रूर पहले से ही एनालाइज कर लेना चाहिए। ये भी एक एडेप्टेशन इंपॉर्टेंट है। जैसे जैसे Climate change बढ़ रहा है, ज़रूरी हो गया है कि नए एरियाज़ को, जो सिटी के नए एरियाज़ हैं, उनकी वल्नरेबिलिटी एनालिसिस करनी चाहिए और अगर वो वल्नरेबल हैं फ्लड्स के लिए तो वहाँ पर हमें सिटीज़ को एक्सपैंड नहीं करना चाहिए। इस टाइप के किसी भी क्वेश्चन में जिसमें डेवलपमेंट वर्सेस एनवायरनमेंट की डिबेट आती है, तो आप एक ऐसा सिंपल कंक्लूजन यहाँ पर दे सकते हैं। आप बता सकते हैं कि देखिए, ह्यूमन डिटर्मिनिज्म से ऊपर एनवायरमेंटल डिटर्मिनिज्म को प्रायोरिटी देनी चाहिए। That means environment determine करेगा कि क्या हो सकता है और क्या नहीं, ह्यूमंस उतना नहीं कर सकते हैं। हमारी इसका सिंपल बोलूं तो प्लानिंग में हमें इस बात को ध्यान में रखना चाहिए कि किसी भी जगह का एनवायरनमेंट क्या अलाउ करता है, वहाँ की कैसा एरिया है, कैसे सरफेस है वहाँ के, वो मिट-, वो पानी को नीचे जाने दे रहे हैं या नहीं, जिसको परवियस और इम्परवियस बोला जा रहा है। परवियस मतलब पानी जो नीचे जाएगा, जैसा कि अभी बोला था, जिसमें इनफिल्ट्रेशन हो तो वो परवियस हो, और बोला इम्परवियस का मतलब है जो पानी नीचे नहीं जाने देगा। नेचुरल ड्रेनेज वहाँ का कैसा होना चाहिए, ये अगर वहाँ ऐसा तो नहीं कि वो पानी को होल्ड करता है, इसके बेसिस पर हमें डिसाइड करना होगा कि वहाँ पर हमें कैसी सिटीज़ बनानी है, नहीं बनानी है, हम क्या कर सकते और क्या नहीं कर सकते, ये एनवायरनमेंट डिटरमिन करेगा, ह्यूमंस उतना ज़्यादा डिटरमिन नहीं कर सकते हैं। इस टाइप के कंक्लूजन से आप इस टाइप के आंसर को एंड कर सकते हैं। ये इसलिए इंपॉर्टेंट है क्योंकि इसके रिलेटेड पहले ही एक बार UPSC में सवाल आ चुका है। ये क्वेश्चन मैंने आपके सामने प्रेजेंट करा है। आपको इस क्वेश्चन का आंसर जितना भी हम लोगों ने डिस्कस करा है इन सारी चीज़ों में मिल जाएगा, और जो एग्जाम्पल्स हैं वो यहाँ पर मेंशन करे हैं। देखिए, satyajit sir अभी पिछले कुछ वीक्स में उन्होंने एक नई चीज़ स्टार्ट करी है, एक नया इनिशिएटिव स्टार्ट करा है, एंड that is जब भी कोई टॉपिक खत्म होता है तो वो उसको समराइज कर देते हैं with the help of one slide board पर, जहां पर वो खुद लिखते हैं। अभी मेरे पास तो बोर्ड नहीं है तो ये काम मैं तो नहीं कर पाऊंगा, सो मैं आप लोगों को रिक्वेस्ट करूंगा कि आप लोग इसकी समरी खुद से लिखिए और नेक्स्ट newspaper analysis जो भी प्रेजेंट होगी उसमें इनको समराइज करके आपको प्रोवाइड कर दिया जाएगा। चलिए नेक्स्ट टॉपिक पर आ जाते हैं और एक छोटा सा टॉपिक है regarding the Solomon Island policing by China. देखिए सोलोमन आइलैंड क्या है? सोलोमन आइलैंड एक छोटा सा आइलैंड है जो कि पैसिफिक में लोकेटेड है। ये देखिए यहाँ पर ये एक आर्कीपेलागो है, that means बहुत सारे छोटे-छोटे आइलैंड्स का ग्रुप है और ये अप्रॉक्सीमेटली ऑस्ट्रेलिया से 2000 किलोमीटर दूर है और ऑस्ट्रेलिया के नेबरहुड में आता है।
ज़्यादा पॉपुलेशन नहीं है, सात लाख की बस पॉपुलेशन है, छः बड़े आइलैंड होते हैं और इसकी लोकेशन जो है वो बड़ी स्ट्रैटेजिक है। स्ट्रैटेजिक इसलिए क्योंकि ये सोलोमन आइलैंड फिलीपींस के पास में है, ऑस्ट्रेलिया के पास में है, न्यूजीलैंड के पास में है और पैसिफिक में जो यूएसए की जो टेरिटरीज हैं, जो उसके आइलैंड है, उन सब के पास में है। इस वजह से इसकी लोकेशन बहुत स्ट्रैटेजिक है। अब बात करते हैं इस न्यूज़ की कि यहाँ पर न्यूज़ क्या है। देखिए, ये है हमारा चाइना, हमारा नहीं, हमारा नेबर चाइना, और ये है हम, हमारा नेबर चाइना, और ये है सोलोमन आइलैंड। अभी देखिए, ये जो चाइना और सोलोमन आइलैंड है, इनके बीच में एक सिक्योरिटी डील हुई थी, जिस डील की इंफॉर्मेशन लास्ट ईयर आई थी, बट उसकी डिटेल्स अब तक रिवील नहीं हुई है। अब तक नहीं पता चला है कि क्या एग्जैक्टली डील हुई है, क्योंकि सोलोमन आइलैंड्स की गवर्नमेंट ने अभी तक पूरी डील की सारी इंफॉर्मेशन बता ही नहीं है। लेकिन इस डील में जो ब्रॉड बातें बोली गई हैं वो कुछ ऐसी बातें हैं। चाइना और सोलोमन आइलैंड की एक सीक्रेट पुलिसिंग डील हो चुकी है, जिसमें चाइना ने बोला है, सोलोमन आइलैंड को अश्योर करा है कि अगर सोलोमन आइलैंड में कोई सिक्योरिटी थ्रेट अराइज होता है, लॉ एंड ऑर्डर की ऐसी सिचुएशन अराइज होती है जिसको सोलोमन आइलैंड की पुलिस नहीं हैंडल कर पाएगी, तो चाइना अपनी आर्मी यहाँ भेजेगा, अपनी सिक्योरिटी फोर्सेस भेजेगा। अब आप इमेजिन कर सकते हैं ये कितनी बड़ी प्रॉब्लम हो सकती है ऑस्ट्रेलिया के लिए, आसपास की जो बाकी कंट्रीज हैं, जो जिसको मैंने बोला कि वो यूएसए के इन्फ्लुएंस में है, और साथ ही साथ यहाँ पर जो न्यूजीलैंड है उसके लिए कितनी बड़ी प्रॉब्लम हो सकती है अगर चाइना की आर्मी का एक पार्ट यहाँ सोलोमन आइलैंड्स में आ जाए। और यही इस बात का कोर इशू है इसका कि सोलोमन आइलैंड की जो पुलिसिंग चाइना ने अश्योर करी है, ये न्यूज़ में आ रहा है और ऑस्ट्रेलिया इसको प्रोटेस्ट कर रहा है कि ऐसी कोई भी डील नहीं करनी चाहिए चाइना और सोलोमन आइलैंड को, और एटलीस्ट डील के जो भी डील है उसकी पूरी बात रिवील करनी चाहिए, ट्रांसपेरेंट तरीके से सामने आना चाहिए। अब एक और बात यहाँ पर कर लेते हैं कि चाइना को सोलोमन आइलैंड में इतना इंटरेस्ट आ ही क्यों रहा है, आफ्टर ऑल ऐसा क्या है इसमें? तो भाई देखिए, कुछ चाइना के ब्रॉड पॉइंट है। पहला, ताइवान को काउंटर करने के लिए। अब ताइवान और चाइना को क्यों काउंटर करना है, तो इसके बारे में 8 जुलाई 2023 के न्यूज़पेपर एनालिसिस में satyajit sir ने डिटेल में बताया है, आप इसको रेफर कर सकते हैं, जस्ट वन वीक पुरानी बात है। तो ताइवान को काउंटर करने के लिए चाइना ने सोलोमन आइलैंड्स को हेल्प कर रहा है, और ये इसलिए इम्पॉर्टेंट है क्योंकि ये जो सोलोमन आइलैंड है इसके ताइवान के साथ रिलेशन अच्छे थे। इनफैक्ट जितने भी इसके नेबर्स हैं सोलोमन आइलैंड के, यहाँ पर आप अगर बाकी कंट्रीज को देखेंगे, जैसे ये मार्शल आइलैंड है, देन इसके नीचे नाउरू है, सोलोमन आइलैंड है, वानुआतु है, और यहाँ पर माइक्रोनेशिया है, और भी बहुत सारी कंट्रीज हैं इस, इस पैसिफिक ओशन में। मैं आप सबको रिक्वेस्ट करूंगा, आप अगर आपके पास में अपना एटलस हो, एटलस निकाल करके एक बार पैसिफिक आइलैंड की कंट्रीज देख लीजिए। ये अभी दो तीन महीने पहले और न्यूज़ में था क्योंकि हमारे प्राइम मिनिस्टर श्री मोदी जी ने इस एरिया को विजिट करा था और वहाँ पर भी उस टाइम पर भी ये न्यूज़ में रहा था। सो ये प्रीलिम्स के लिए बड़ा हॉट प्रोबेबल टॉपिक है। Please south east, please Pacific की मैपिंग अच्छे से देख लीजिएगा। हाँ जी, तो जैसा मैं आपको बता रहा था, ये जो ताइवान, China का जो China के साथ जिसके अच्छे रिलेशन नहीं है, उसको पहले सोलोमन आइलैंड और किरिबाती जो है वो पहले उसको रिकॉग्नाइज करते थे। और China के साथ कंडीशन ये है कि अगर कोई कंट्री China को रिकॉग्नाइज करेगी तो वो ताइवान को नहीं करेगी, और अगर ताइवान को करेगी तो China को नहीं करेगी। लेकिन 2019 में सोलोमन आइलैंड ने साइड बदल ली। दैट मीन्स उसने China की जगह, उसने ताइवान की जगह China को रिकॉग्नाइज कर लिया। अभी इससे प्रॉब्लम हुई है क्योंकि बाकी इसके जो आइलैंड्स हैं, जो उसके नेबर है, वो अभी भी ताइवान को रिकॉग्नाइज करते हैं और अभी भी उनके बायलेटरल रिलेशन ताइवान के साथ बने हुए हैं। तो अब ताइवान को सपोर्ट कम हो गया है। तो ये एक बड़ा रीजन है कि ताइवान को काउंटर करने के लिए China ने ये करा। दूसरी बात, यूनाइटेड नेशन में ये सारे कंट्रीज जो ऐसा कि आपको दिखाए, ये एक बड़ा वोट बैंक है और यूनाइटेड नेशन जनरल असेंबली में China को ज़्यादा सपोर्ट मिलेगा। तीसरी बात, ये सारे आइलैंड कंट्रीज और आइलैंड कंट्रीज का जो एक्सक्लूसिव इकोनॉमिक जोन होता है वो बड़ा होता है, तो China अगर इनको इनके साथ अच्छे रिलेशन करता है तो इनके एक्सक्लूसिव इकोनॉमिक जोन से बेनिफिट होगा। चौथी बात, नेचुरल रिसोर्सेज ज़्यादा है सोलोमन आइलैंड के पास, पर्टिकुलरली वुड और मिनरल ज़्यादा है, फिशरीज ज़्यादा है। और पांचवी, स्ट्रेटेजिक लोकेशन, अमेरिकन जो टेरिटरीज है, ऑस्ट्रेलियन टेरिटरीज है, उसके पास में है, तो इस वजह से China सोलोमन आइलैंड के साथ अच्छे रिलेशन रखना चाह रहा है। Based on the discussion above, you can attempt this question and write your answers in the comment section. Next हम लोग बात करते हैं अगले न्यूज की, and that is fake news, fact checking units. देखिए, Fake news क्या होती है, क्यों जनरेट, कैसे होती है और क्या इसके प्रॉब्लम्स होते हैं, इसके बारे में हम लोग टाइम हर बहुत बार न्यूज़पेपर एनालिसिस में बात कर चुके हैं। मैं आज Fake news से रिलेटेड एक और चीज़, fact checking units, इनके बारे में बात करना चाहता हूँ। मैं आपको बता देता हूँ इसका बैकग्राउंड क्या है। बॉम्बे हाईकोर्ट ने fact checking units के ऊपर केस सुनते हुए एक डिसीजन दिया है, एक ऑब्जर्वेशन दी है, I am sorry, उस ऑब्जर्वेशन से रिलेटेड ये आर्टिकल है। सबसे पहले मैं बात बता देता हूँ केस क्या है और बैकग्राउंड क्या है। देखिए, 2021 में हमारे देश की सरकार ने इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी एक्ट जो होता है उसको अमेंड करते हुए आईटी रूल्स पब्लिश करे थे, जिनको बोला जाता है information technology and digital media ethics code rules of 2021।
सिंपल भाषा में बोलूं तो हमारे देश की सरकार ने ये जो हमारे सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स होते हैं इनको किस तरीके से कंडक्ट करना चाहिए, इनको क्या होना चाहिए, क्या नहीं करना चाहिए, इनके लिए इनके लिए रूल्स बनाए थे। और ये 2021 की न्यूज़ है तो अभी तो हम इसको डिटेल में नहीं पढ़ेंगे, लेकिन इसके जो ब्रॉड पॉइंट्स थे ये मैं आपको बता देता हूँ। इन सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स को बोला गया था कि आप अपने यहाँ कंप्लेंट मैकेनिज्म बनवाइए, देन आपके यहाँ एक ऑफिसर होना चाहिए जिसको कंप्लेंट करा जाए, आप मंथली रिपोर्ट पब्लिश करिए कि क्या एक्शन आपने लिया, देन आपको ये ट्रैक करना था कि अगर कोई चीज़ बार बार शेयर होती है, कोई मैसेज या कोई फोटो, तो वो कहाँ से ओरिजिनल आई थी, ये ट्रैकिंग भी करना होता है। और अगर वो ये नहीं करेंगे तो सेक्शन 79 ऑफ आईटी एक्ट में जो उनको इंडेमनिटी मिली है, दैट मीन्स उनको प्रोविजन मिला है कि अगर कोई यूजर कुछ गलत चीज, कोई गलत बात लिख देता है उन पर या कोई इलीगल चीजें लिख देता है उन पर, तो उसमें उनको सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स को जो प्रोटेक्शन मिलती थी वो प्रोटेक्शन विड्रॉ हो जाएगी। That means social media platforms में अगर कोई बात, कोई इलीगल बात लिख देता है जिससे कि कुछ हमारी लॉ एंड ऑर्डर खराब हो, या रिलीजन के अगेंस्ट कोई ऐसी बात लिख देता है जिससे कुछ रायट्स होने लग जाएं, दंगे होने लग जाएं, तो उस सिचुएशन में सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स को प्रोटेक्ट होते हैं, क्योंकि वो सिर्फ एक प्लेटफॉर्म है और यूजर जो लिखता है उसको उसको पकड़ा जाता है। लेकिन ये जो सेक्शन 79, 79 की जो फ्रीडम, जो प्रोटेक्शन मिला है सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स को, वो चला जाएगा अगर वो इन रूल्स को फॉलो नहीं करेंगे। तो इस इसी इन अमेंडमेंट्स के साथ साथ एक और अमेंडमेंट और भी हुआ था उसी टाइम पर, जिसमें बोला गया था fact checking unit भी बनाई जाएगी। दैट मीन्स सोशल मीडिया पर किस टाइप के फैक्ट सर्कुलेट हो रहे हैं, क्या न्यूज़ सर्कुलेट हो रही है, उसको चेक करने के लिए Ministry of Electronics and Information Technology MeitY बनाएगा एक fact checking unit, जो कि चेक करेगा कि क्या न्यूज़ सही सर्कुलेट हो रही है और क्या गलत हो रही है। इससे सरकार पता कर पाएगी कि क्या गलत इंफॉर्मेशन हो रही है और गलत इंफॉर्मेशन को फॉल्स डिक्लेयर करा जाएगा और सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स जैसे कि फेसबुक, ट्विटर, इनको बोला जाएगा कि आप इस न्यूज़ को हटाओ, और अगर वो नहीं हटाएंगे तो उनके अगेंस्ट क्रिमिनल प्रोसिक्यूशन भी कर दिया जाएगा, उनको कोर्ट ले जाया जाएगा। अब देखते हैं इसका करंट स्टेटस क्या है। देखिए, fact checking unit सरकार ने स्टैब्लिश करी under PIB, press information bureau, जो सरकार की एक एजेंसी है, इसके अंडर उन्होंने स्टैब्लिश करी एक fact checking unit. और इसमें जो गवर्नमेंट के रिप्रेजेंटेटिव्स हैं, मिनिस्ट्री ऑफ आईटी से है, Ministry of Statistics Programme Implementation and two non government representatives, one media expert and one legal expert was put under this team, और इससे उन्होंने बना दी। इसका काम ये था कि कोई भी चीज जो पब्लिश हो रही है वो फेक है या फैक्ट है, उसको डिटरमिन करना। अगर कोई न्यूज फेक निकलती है तो उसको लेबल करना कि वो फेक है और उसको बताना सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स को कि आपके यहाँ पर ये न्यूज़ फेक चल रही है, और सोशल मीडिया को, उन प्लेटफॉर्म्स को उन उस कंटेंट को हटाना पड़ेगा।
अब देखिए ये बात, ये तो पूरा प्रोसेस रेज हुआ था, लेकिन इस पर बाद में बहुत से लोगों ने, स्टेक होल्डर्स ने कंप्लेंट करी, कोर्ट तक गए कि ये तो ये पूरा प्रोसेस ही गलत है, ये गलत प्रोसेस है। और ऐसा क्यों उन्होंने रेज करा, क्या इशू रेज करा? उन्होंने बोला कि ये पीआईबी तो खुद एक गवर्नमेंट की एजेंसी है और गवर्नमेंट की एजेंसी कैसे डिसाइड कर सकती है कि क्या फैक्ट है और क्या फेक है। ऐसा भी तो हो सकता है कि गवर्नमेंट ऐस अपने जो उन्होंने काम करा जो फेक हो उसको फैक्ट के तरह से प्रेजेंट करने लग जाए, और अगर ऐसा हो जाएगा तब तो सिटीजन्स को पता ही नहीं होगा कि क्या सही बात है और क्या गलत है। ये इशू रेज करा गया। और दूसरी बात, ये जो पीआईबी जो fact checking कर रही है, इसको कौन चेक करेगा कि ये सही फैक्ट दे रही है नहीं, इसको भी तो चेक करने वाला कोई चाहिए। तो ये दूसरी बात। और तीसरी बात जो बोली गई कि ये जो fact checking unit है ये तो कोई सुपर सेंसर बन जाएगा। That means अगर सरकार की सर, किसी ने सरकार की बुराई कर दी, किसी ने कोई कंप्लेंट करी तो उसको फेक डिक्लेयर कर दिया जाएगा और फेक डिक्लेयर करके हटाना पड़ जाएगा। और इसीलिए बॉम्बे हाई कोर्ट ने बड़ा ही अच्छा कमेंट करा जिसको बोला कि if this kind of the fact checking units are made then this is like bringing hammer to kill an ant. Bombay high court ने ऑब्जर्वेशन दिया कि हम एंट को मारने के लिए हैमर नहीं लाते हैं, can't bring an hammer to kill an ant. और इसीलिए उन्होंने बोला कि ये जो मैकेनिज्म है fact checking units का, this is like bringing hammer to kill an ant. और इसलिए हमने इस पूरे प्रोसेस, इस पूरे आर्टिकल को पढ़ा है। इसके बेसिस पर यहाँ पर दो मैंने आपको प्रीलिम्स के लिए प्रैक्टिस क्वेश्चन भी दिए हैं, आप इन क्वेश्चंस को अटेम्प्ट कर सकते हैं और इसका आंसर आप कमेंट सेक्शन में लिख सकते हैं। क्वेश्चन नंबर थ्री में एक वर्ड है सेफ हार्बर, इसके लिए हिंट भी दी है, ये आप हिंट को रेफर कर सकते हैं और उसके बाद आप इस क्वेश्चन को अटेम्प्ट करिएगा। ये क्वेश्चन UPSC के जो एनालिटिकल स्किल्स और अंडरस्टैंडिंग को चेक करने के टाइप के क्वेश्चंस हैं उसके लाइन पर है। नेक्स्ट हम लोग बात करते हैं एक सिंपल सी न्यूज की, that is judicial appointment, new appointments, इसके बारे में। देखिए हमारे जो देश का सुप्रीम कोर्ट है उसमें 34 जजेस हो सकते हैं maximum, including the chief justice of India, 33 plus 1। और अब उसकी स्ट्रेंथ बढ़ा दी गई है और उसकी स्ट्रेंथ को 32 कर दिया गया है। मैक्सिमम 34 है सैंक्शनड, लेकिन अभी तक 30 थे, अब दो नए जज आ गए हैं और अब 32 जज हो गए हैं सुप्रीम कोर्ट में। अब इसमें से हमारे लिए जो दो नए जज हैं उनमें से एक जज जस्टिस उज्जवल भुयान, ये ज्यादा रेलिवेंट है because he is from Assam. He was the chief justice of the Telangana high court. About justice Bhuyan, he was born in Guwahati and इनकी एजुकेशन भी Guwahati से ही हुई है, Don Bosco high school Guwahati and Cotton college Guwahati. Further इन्होंने एलएलबी और एलएलएम भी Guwahati यूनिवर्सिटी से, Guwahati में ही करा है। So he is the new supreme court जज उज्जवल भुयान।
नेक्स्ट हम लोग बात करते हैं state disaster response fund for Assam, इसके बारे में बात करते हैं। This is relevant for GS paper three and GS paper five. इस बार के जो मेंस का जीएस पेपर फाइव का पेपर आपने देखा था तो उसमें डिजास्टर मैनेजमेंट बहुत क्लोजली टाई हुआ था, तो ये न्यूज इस इसीलिए अब दोनों में डाली जाएगी। और अब बात समझ में आ गई कि आसाम के पेपर में डिजास्टर मैनेजमेंट आने का चांस हमेशा ही ज्यादा रहता है। चलिए बात करते हैं state disaster response fund for Assam, इसके बारे में क्या लिखेंगे। सो, देखिए स्टेट Disaster Response फंड जो है वो disaster management act of 2005 इस इसका पार्ट होता है और सेक्शन 48 में इसको कॉन्स्टिट्यूट करा गया था। स्टेट Disaster Response फंड का काम होता है कि जो स्टेट गवर्नमेंट्स को जो भी रिस्पॉन्स देना है किसी डिजास्टर के लिए वो इस फंड से पैसा यूज कर सकती हैं। सो स्टेट गवर्नमेंट्स को डिजास्टर के टाइम पर जो रिस्पॉन्स देना होता है उस टाइम पर जो इमीडिएट रिस्पॉन्स होता है उसके लिए वो स्टेट Disaster Response फंड को यूज कर सकते हैं। सेंट्रल गवर्नमेंट 75% इसमें कंट्रीब्यूट करता है किसी भी स्टेट के Disaster Response फंड में, लेकिन जो हिमालयन स्टेट्स होती हैं और नॉर्थ ईस्टर्न स्टेट्स होती हैं, अपना आसाम भी जिसमें, उसमें सेंट्रल गवर्नमेंट 90% कंट्रीब्यूट करती है, ज्यादा कंट्रीब्यूशन करती है। और फाइनेंस कमीशन जो होता है वो आ, इसमें रिकमेंडेशन देता है और उसके बेसिस पर सेंट्रल गवर्नमेंट जो होती है वो इसको दो इक्वल इंस्टॉलमेंट इंस्टॉलमेंट में कंट्रीब्यूशन करती है। एक बात ध्यान रखिएगा, ये जो स्टेट Disaster Response फंड होता है ना, ये इमीडिएट रिलीफ के लिए ही यूज होता है। दैट मीन्स इसका काम सिर्फ और सिर्फ रिस्पॉन्स देना है। डिजास्टर के पहले, जैसा कि आपने अगर डिजास्टर मैनेजमेंट टॉपिक पढ़ा है तो आपको पता होगा कि डिजास्टर से पहले डिजास्टर का मिटिगेशन होता है, एडेप्टेशन होता है, अर्ली वार्निंग के लिए प्रोविजन होते हैं जिसको प्रिपेयर्डनेस का पार्ट होता है। ये सब चीजें इसमें नहीं है। आप लोगों ने जिनमें से जिन्होंने भी डिजास्टर मैनेजमेंट नहीं पढ़ा है वो इसको ऐसे समझे कि डिजास्टर के टाइम अगर किसी की जान बचानी है, किसी को इमीडिएट रिलीफ देनी है, इमीडिएटली कुछ करना है कि उसकी जान बचाओ, उसको किसी एक जगह लेके जाओ, सेफ जगह, तो वो सब काम के लिए एसडीआरएफ या लोगों को खाना देना, फ्री वाटर देना, ये सब के लिए एसडीआरएफ का स्टेट Disaster Response फंड का यूज होगा। लेकिन डिजास्टर से बचने के लिए कुछ नई इंफ्रास्ट्रक्चर बनानी है, कोई नई बिल्डिंग या कुछ ऐसा बनाना, उसके लिए इसका यूज नहीं होता है, जो कि जनरली मिटिगेशन का, एडेप्टेशन का और प्रिपेयर्डनेस का प्लान होता है। ये अलग चीज होती है। चलिए अब एक चीज और बस यहाँ से छोटी सी देख लेते हैं कि भाई कोविड नाइन्टीन को भी डिजास्टर के में एक नोटिफाइड डिजास्टर में डाला गया एसडीआरएफ के अंडर, और ये जो डिजास्टर्स यहाँ पर मेंशन्ड है ये सब एसडीआरएफ का पार्ट हो रहे होते हैं। अब न्यूज़ इस बार ये आई है कि जो फाइनेंस मिनिस्ट्री है उसने 340 करोड़ आसाम को दे दिए हैं in the disaster response fund, और Assam सरकार ने यूटिलाइजेशन सर्टिफिकेट्स नहीं प्रोड्यूस करे थे पिछले बार के, फिर भी उन्होंने दे दिए हैं। देखिए यूटिलाइजेशन सर्टिफिकेट का मतलब होता है कि जो पिछली बार का पैसा था वो यूटिलाइज हुआ है या नहीं, तो उन्होंने नहीं कर पाए थे फिर भी दे दिए हैं। और ऐसा इसलिए क्योंकि Assam में फ्लड्स जो है उसकी वजह से डैमेज आई हैं और अभी सरकार को पैसे की ज़रूरत है और ये पैसा उनको दे दिया गया है, मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेयर्स ने पैसा दे दिया है। अगेन इस क्वेश्चन के बेसिस पर यहाँ पर भी एक आपको टॉपिक दिया गया, यहाँ पर सॉरी I am इस टॉपिक के बेसिस पर यहाँ पर एक क्वेश्चन दिया गया है, आप इस क्वेश्चन को अटेम्प्ट कर सकते हैं और इसका आंसर आप कमेंट सेक्शन में लिख सकते हैं। कल के जो क्वेश्चंस थे उनके आंसर यहाँ पर आपको दे दिए गए हैं, तो आप इनसे चेक करिएगा कि आपका आंसर कैसा रहा है। देखिए मैंने आपके लिए न्यूज़पेपर एनालिसिस तो कर दिया है, लेकिन हो सकता है न्यूज़पेपर एनालिसिस satyajit sir जितना अच्छा करते हैं उतना अच्छा नहीं रहा होगा, तो अभी शायद मुझे एक दो दिन और आपके सामने प्रेजेंट करना पड़ेगा newspaper analysis. Kindly bear with me, और अपने जो भी फीडबैक होते हैं, सजेशंस होते हैं, please feel free to provide that. So that is all from my side. Thank you everyone.